Hello everyone, welcome back Gtech poly. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे एंड अपनी पढ़ाई भी अब स्टार्ट कर चुके होंगे, because आप जानते हैं कि दिवाली बीत चुकी है और आपका जो है पूरी फोकस जो है पढ़ाई पे होना चाहिए। तो फटाफट आप सभी लोग बताएंगे कि आप लोग कैसे हैं एंड आप लोगों की पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है। एक बार कमेंट के माध्यम से बेटा सभी लोग बताएंगे। गुड इवनिंग हिमांशु, सभी लोग बताएंगे बेटा, फटाफट बताइए। देखिए एनर्जी फुल होनी चाहिए बिल्डिंग कंस्ट्रक्शंस में, बिल्कुल एनर्जी हाई होनी चाहिए बेटा। मैं आप लोगों के लिए, ठीक है ना, मैं आप लोगों के लिए बेटा इतना मेहनत करता हूं तो आपको भी जबरदस्त तरीके से बताना होगा कि आप लोग कैसे हैं। फटाफट गुड इवनिंग सभी को, सभी को गुड इवनिंग बेटा, फटाफट बताएंगे। पढ़ाई लिखाई अब स्टार्ट करना होगा बेटा, क्योंकि अब देखिए टाइम ज्यादा बचा नहीं है, नवंबर भी बिल्कुल बीत जाएगा, दिसंबर में एग्जाम है आपके, तो दिसंबर में एग्जाम को मान के हमें पढ़ाई करना है और बहुत खतरनाक तरीके से पढ़ाई करनी है। अच्छा, अगर आपको स्कोर करना है मार्क्स और अपने नॉलेज को बूस्टअप करना है ताकि भविष्य में आप जूनियर इंजीनियर बन पाए, ये, ये इस क्लास को बेटा इस मान के बिल्कुल मत पढ़ा करिए कि सर ये सेमेस्टर का पढ़ाया जा रहा है, गलत है। ये गलत फहमी आप निकाल दीजिए माइंड से, दिल और दिमाग दोनों से निकाल दीजिए और दिल और दिमाग में बैठा लीजिए कि एग्जाम में आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी यहां से सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए बेटा विदाउट टाइम वेस्ट किए हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। खतरनाक तरीके से शेयर भी करेंगे बेटा, सभी लोग शेयर करिए, सभी लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट बेटा। आज हमारा चैप्टर नंबर फोर में दूसरा लेक्चर होने वाला है, दूसरा, जिसमें हम क्या करेंगे बेटा, यहां पे बात करने वाले हैं। सबसे पहले बेटा कॉर्निश क्या होती है? सर कॉर्निश कुछ नहीं होती, कॉर्निश तो आप लोगों ने देखा हुआ है, नहीं देखा है तो देख लीजिए यहाँ पे कॉर्निश क्या होती है। ये देखिए, ये बढ़िया सा प्यारा सा जो है ब्रिटेन वाला मैंने फोटो लाया हुआ है आप लोगों के लिए, बढ़िया सा जबरदस्त। तो हम क्या कर रहे हैं, देखिए ये खतरनाक तरीके से इधर आसमान भी दिखाई दे रहा है। अब देखिए हमने क्या कहा कि कॉर्निश किसको कहते हैं सर? कॉर्निश उसको कहते हैं जो स्लैब, जो छत के बाहर वाला ये वाला जो पोर्शन है ना बेटा, ये मेरे प्यारे भाइयों बहनों ये देखो, ये नहीं देखा तो क्या देखा। देखिए कॉर्निश क्या होता है, ये वाला जो पोर्शन निकला हुआ ना बेटा, ये वाला सर, ये जो बाहर निकला हुआ ना पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन बाहर निकला हुआ है, इसी को तो हम कहते हैं कॉर्निश। इसी को तो कॉर्निश बोलते हैं कि किसी और को बोलते हैं? कमेंट करके बताइए। पिक्चर्स कैसा आपको पसंद आया कि नहीं पसंद आया बेटा? फोटो पसंद आया तो एक बार थम्स अप करिए और बताइए कैसा लगा आपको। चलिए अब बात करते हैं कॉर्निश क्या होता है सर। भवनों की छत तल पर, छत के तल पर दीवारों की बाहरी फलक पर, दीवार के बाहरी फलक पर चिनाई का रद्दे थोड़ा बाहर को प्रोजेक्टेड पर लगाए जाते हैं, जो बाहर लगाए जाते हैं ताकि दीवार देखने में बढ़िया रहे, सजाई धजाई उसका कर देते हैं तो बाहर से देखने में सुंदर पढ़ाई, सुंदर दिखाई पड़े। इस बढ़े हुए भाग को कॉर्निश या हम इसको क्या कहते हैं, हिंदी में कंगनी के नाम से जानते हैं बेटा, ठीक है। छत के बाहर वाला जो प्रोजेक्टेड एरिया है, जो निकाल दिया गया है बाहर, इस जो प्रोजेक्टेड एरिया जो बाहर निकाला गया है सर, इसी को कॉर्निश कहते हैं। ये देखने में बढ़िया लगे, घर पैसा लगा रहे हैं तो घर बढ़िया दिखना चाहिए, तो हमने कहा कि ऐसा कर दो बढ़िया मस्त, इसकी जो है क्या है डिजाइनिंग कर दो, ये बढ़िया देखने में मिलेगा। तो ये वाला जो प्रोजेक्टेड जो छत के, छत के बाहर वाला जो एरिया है दिख रहा है ना, जो दीवार के बाहर है, इसी को सर कॉर्निश कहा जाता है। चलिए अब देखिए, अगर हम बात करें यहां पे दूसरा बेटा पीलर एंड पियर। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर पीलर और पियर ये तो दोनों एक ही होता है, नहीं होता एक, ध्यान से समझिएगा बेटा। देखिए ये पुराने जमाने वाली फोटो लाया हूं मैं, ठीक है, बढ़िया से समझेंगे। अब देखिए यहां पे कि आप ये देख पा रहे हैं कि पियर, पियर बेटा डायमीटर ज्यादा होता है। आप लोग पियर का जो डायमीटर होता है वो ज्यादा होता है किससे, किससे सर? कॉलम से। कॉलम तो सर हम घर में यूज करते हैं, लेकिन जब हम घर जाते हैं सर, कोई ब्रिज वगैरह आती है तो वहां पे जो स्ट्रक्चर, फ्रेम स्ट्रक्चर आप देखते हैं ना, ट्रेन जाती है वहां पे आवाज आती है, उसके नीचे जो फाउंडेशन जो बना के बनाया जाता है बेटा, क्या बनाया जाता है, उसको हम बोलते हैं पियर, उसको पिलर नहीं कहेंगे, ठीक है। कि सर हम घर जा रहे थे तो जो हमारे आया था, जो ब्रिजेस वगैरह होते हैं, वहां पे हमारा सर क्या था, कॉलम नहीं था, उसका जो डायमीटर होता है वो ज्यादा होता है, तो उसको हम कहते हैं पियर्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। और अच्छा अगर समझना है तो अब यहां पे समझेंगे, ठीक है बेटा, और अच्छे तरीके से समझते हैं। कोई आर्च है बेटा, डाट है, धरन है, बीम है, या कोई लिंटल है के सिरों के नीचे, सिरों के नीचे भार वहन करने के लिए चिनाई के जो विशेष ऊर्ध्वाधर पाए बनाए जाते हैं, पियर्स बनाए जाते हैं, उन्हें स्तंभ या खंभा कहते हैं। स्तंभ दीवारों से स्वतंत्र बनाने, स्तंभ जो होते हैं वो दीवार से स्वतंत्र बनाए या खड़े किए जाते हैं। इनकी चौड़ाई मोटाई से तीन गुना अधिक से ज्यादा, मतलब तीन गुना से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसका कहने का सेंस ये है बेटा कि जो चौड़ाई है वो उसकी मोटाई से तीन गुना से अधिक नहीं होनी चाहिए। पियर्स क्या होते हैं बेटा, दीवार का ही एक भाग होता है, इसे अतिरिक्त सहारा देने अथवा भारी भारी भार को वहन करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये समझ में आया कि सर कॉलम जो होता है और जो पियर होता है, ध्यान देंगे बेटा, यानी जो पीलर है और जो पियर है, पीलर बेटा घरों में यूज किया जाता है। अब आपको पियर कहाँ देखने को मिलेगा, जो ब्रिजेस बनते हैं बेटा, जहां पे बड़े बड़े लोड आते हैं डाट के बीम के, वहां पे हम क्या करते हैं, इसकी डायमीटर बहुत ज्यादा रखी जाती है, किससे, इससे, ठीक है। तो पीलर और पियर में आपको डिफरेंस देखने को यहाँ पे मिल गया है। चलिए अब बात करें बेटा तो दस the special vertical support made of masonry below the ends of the post, post हो गया, बीम हो गया, and liston and lintels to bear the lead the load are called pillar और pillars. Pillars are made independent of the wall, their width is not more than three times their thickness. Pier are a part of the wall and are made to provide additional support और to carry heavy loads. बेटा इसी का इंग्लिश ट्रांसलेट है, ठीक है, इसलिए मैंने इसको जल्दी से रीड कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं, समझेंगे। तो ये बेटा आपने देखा कॉलम किसको कहते हैं, यहाँ पे देखा ये बीच में छोटे-छोटे जो सपोर्ट दिए जा रहे हैं ना कॉलम के रूप में, ठीक है, ये तो हमारे कॉलम हो गए, लेकिन यहाँ पे जब हैवी लोड, ये जो आर्चेज आ रहे हैं, ये जो आर्चेज हैं या जो बीम है, इनके सपोर्ट को हम ट्रांसफर किस पे करते हैं, पीलर पे, और किस पे करते हैं, पियर्स पे या कॉलम पे हम ट्रांसफर करते हैं, ठीक है। चलिए कमेंट पता नहीं बेटा, चलिए देखिए अब यहां पे आता है बेटा पिलास्टर। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे पिला, प्लास्टर नहीं है, ये पिलास्टर है, इसको हिंदी में कहते हैं भित्ति स्तंभ। सर ये क्या होता है, आप लोगों ने ध्यान से समझेंगे, आपने बहुत बड़े-बड़े दीवार को देखा होगा, ठीक है, कहाँ देखा है कमेंट करके बताइए। आप लोग घूमने टहलने जाते होंगे कहीं, तो आपने क्या नॉर्मल जो हाइट होती है दीवार से, उससे बड़े-बड़े दीवार देखा है क्या? आप लोग एक बार कमेंट करके बताइए कि सर कहाँ देखे थे, ये भी बताना है आपको, समझिए। तो हमने क्या कहा कि भित्ति स्तंभ यानी पिलास्टर। पिलास्टर क्या होता है बेटा, क्या होता है सर? पिलास्टर कुछ नहीं होता, जब बेटा बहुत बड़े-बड़े दीवार बनाए जाते हैं ना, ध्यान से समझेंगे, जब दीवार पे हम क्या करते हैं बेटा, दीवार बहुत बड़े-बड़े दीवार होते हैं, उसको हमें एडिशनल मजबूती देनी होती है, तो दीवार से सटा के, दीवार से सटा के एक हम क्या करते हैं, कॉलम खड़ा कर देते हैं। सर आप ये कह रहे हैं कि ये दीवार है, इसी दीवार को और मजबूत बनाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस तरीके से, इस तरीके से कंक्रीट का क्या करते हैं, कॉलम खड़ा कर देते हैं। सर आप ये कह रहे हैं कि दीवार को एडिशनल मजबूती देने के लिए, ये दीवार वगैरह है, इसको मजबूती देने के लिए और ये क्या किया जाता है, एडिशनल एक क्या किया जाता है, इस दीवार के बिल्कुल बराबर में ही एक कॉलम खड़ा कर दिया जाता है कुछ इस टाइप का। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ हो गया, यहाँ हो गया। इसी को बेटा हम क्या कहते हैं, इसी को बोलते हैं पिलास्टर। क्या बोलते हैं, पिलास्टर, ठीक है। तो इसी को क्या कहते हैं बेटा, इसी को पिलास्टर के नाम से जाना जाता है। सर अब आते हैं कहां पे, थ्योरी पे थोड़ा सा। भारी धरनों व कैंचियों यानी ट्रसेस के सिरों पर दीवार को अतिरिक्त, वॉल को अतिरिक्त स्ट्रेंथ सामर्थ्य प्रदान करने के लिए हम क्या करते हैं, इसकी मोटाई सामान्य से कुछ बढ़ा दी जाती है। कैसे बढ़ा दी जाती है सर, देख रहे हैं कि थोड़ा सा ये बाहर की तरफ निकला हुआ है, ये थोड़ा सा बाहर की तरफ इधर से देखेंगे तो ये थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, ठीक है ना, ये भी निकला हुआ है। तो हमने कहा कि इसकी मोटाई सामान्य से कुछ बढ़ा दी जाती है अथवा वहां से, वहां पर मुख्य दीवार से कुछ बाहर निकाल दिया जाता है, स्तंभ खड़ा किया जाता है, जो कॉलम खड़ा किया जाता है, इसी को बेटा हम भित्ति स्तंभ या पिलास्टर के नाम से जानते हैं। क्या आपको मजा आया जान के? ठीक है, एक बार कमेंट करके बताइए बेटा कि आपको अच्छा लगा, एक बार कमेंट करके बताएंगे। चलिए अब देखिए, अब यहां पे बात करें बट्रेस। सर ये क्या बोल रहे हैं आप, बट्रेस क्या होता है? ध्यान समझेंगे बेटा, बट्रेस कुछ नहीं होता बेटा, बड़ी बड़ी जो दीवार होती है ना, बड़ी बड़ी दीवारें, वो क्या है, हवा जब चलता है ना तो उसको पलटने का डर रहता है। जब हवा तेज से चलेगी, दीवार बहुत लंबा है, मतलब बहुत ऊंचा है, तो जब ऊंचा बहुत दीवार है, हवा तेज से चलेगी तो पलटने का डर रहता है। ये दीवार हमारी ना पलटे, उसके लिए हम क्या करते हैं, पीछे साइड से हम क्या करते हैं, एक सपोर्ट दे देते हैं, हॉरिजॉन्टल या सॉरी इंक्लाइंड हम क्या करते हैं बेटा, एक सपोर्ट दे देते हैं। सर जो ये सपोर्ट दे रहे हैं ना दीवार को ना पलटे, इसी को किसके नाम से जाना जाता है, बटरेस के नाम से जाना जाता है। सर आप मुझे फिगर दिखाइए। हमने कहा ये देखिए, ये बेटा देखिए ध्यान से समझेंगे बेटा, मैंने पूरा आपको कंटेंट एकदम खतरनाक तरीके से बनाने की कोशिश की है फिगर के माध्यम से, चाहे जैसे भी हम यहाँ पे चाहते हैं कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा चीजें क्लियर हो और फिगर के थ्रू ज्यादा क्लियर होती है, इसलिए मैं फिगर भी लाया हूं। लेकिन आप लोग मक्कारी करते हैं, ऑनलाइन नहीं आते आप लोग, ठीक है ना, ये बहुत गंदी चीज है, ठीक है बेटा, बहुत गंदी चीज है बेटा। चलिए हमने क्या कहा, जो लंबी लंबी दीवारें होती है ना सर, बहुत लंबी लंबी, उसको हम क्या कर रहे हैं, जो हाई रेज क्या है, आप देख पा रहे हैं कि ये दीवार कितनी लंबी है, ठीक है, बहुत लंबी है, तो ये ओवर टर्म ना हो और इसको क्या है एक सपोर्ट मिले, इसके लिए बटरेस हम क्या करते हैं लगा देते हैं। ये वाली जितनी आप बेटा देख पा रहे हैं, ये वाला ध्यान से समझेंगे बेटा, एक बार पढ़ लो ऐसा जिंदगी भर काम आए, बार बार कौन पढ़ेगा, वैसे भी पढ़ाई बोरिंग होती है बेटा, पढ़ाई अच्छी चीज होती है क्या, कमेंट करके बताएंगे।
कौन पढ़ना चाहता है? कोई नहीं पढ़ना चाहता, ठीक है। एक बार पढ़ ले बढ़िया से मन लगा के, बार बार वही कॉन्सेप्ट क्या है, एक बार पढ़ ले ऐसा कि माइंड में घुस जाए, बार बार पढ़ने की जरूरत ना पड़े। चलिए सर, आप ये कह रहे हैं कि ये जो प्रोवाइड किया गया है ना, ये वाला, इसको, ये वाला जो एडिशनल जो सपोर्ट प्रोवाइड किया गया है इस दीवार पे, इसी को हम सर क्या कह रहे हैं, इसी को कह रहे हैं हम क्या, बट्रेस के नाम से जानते हैं। सर आपने तो कहा इसी को हम बट्रेस के नाम से जानते हैं। अच्छा, मैंने देखा हुआ था, कहाँ देखा हुआ था कि एक जगह गए थे सर, वो कोई म्यूजियम वगैरह था या कहीं घूमने गए थे, तो देखिए सर इस तरीके का था, लेकिन नाम नहीं पता था। बेटा civilengineering में बहुत सारे टर्म्स हैं, आपको जाना जरूरी है। अगर आप अपने जीवन में तरक्की चाहते हैं, अगर आप अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं बेटा, तो एक ही मंत्र होता है, सबसे ताकतवर अगर हथियार कोई है बेटा तो वो है एजुकेशन। और एजुकेशन में जो मक्कारी करेगा बेटा, मैं बता दे रहा हूं, आप मुंह के बल गिरेंगे, फिर Rakesh Sir याद आएंगे कि Rakesh Sir ने सही कहा था, ठीक है। तो मुंह के बल आप ना गिरे उससे पहले मैं आपको सतर्क कर रहा हूं, आपको अलर्ट कर रहा हूं कि जाग जाइए अभी भी, ठीक है, जाग जाइए अभी भी, टाइम है। तो बेटा आपको समझ में आया, जो लंबी लंबी सर दीवार होती है, ये दीवार हवा से ना पलटे, इसके लिए हम क्या करते हैं, बटरेस को प्रोवाइड करते हैं। सिंपल सी चीज है सर, हम जान गए। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। सर हमने क्या कहा, ध्यान देंगे बेटा, समझेंगे। मुंह के बले बेटा आप लोग नहीं गिरेंगे, जब तक हम हैं आप लोगों के साथ, आप लोग मुंह के बल नहीं गिरेंगे, लेकिन मक्कारी भी नहीं करना है बेटा। चलिए, बटरेस अधिक ऊंची तथा लंबी दीवारों को बाहर की ओर पलटने से रोकने के लिए, हमने यही तो कहा था, अधिक ऊंची तथा लंबी दीवार को बाहर की ओर पलटने से रोकने के लिए इसके पीछे उचित अंतराल पर अतिरिक्त आलंब, आलंब प्रोवाइड किए जाते हैं। जो आलंब प्रोवाइड किए जाते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, पुश्ता यानी बटरेस के नाम से जानते हैं। सर हमने समझ गया, इस स्थान पर दीवार में बाहर की ओर ऑफसेट बनाकर या सटाकर सटा हुआ स्तंभ खड़ा करके दीवार की मोटाई बढ़ा दी जाती है। पुश्ता दीवार को अतिरिक्त सामर्थ्य तथा पार्श्व स्थिरता प्रदान करता है। सिंपल सी चीज है कि बटरेस क्या होती है आप लोग जान चुके हैं कि सर ये कुछ नहीं होता। कमेंट करते रहेंगे बेटा, बताएंगे कि आपको समझ में आई अभी तक जितना आपने पढ़ा, एक बार कमेंट करेंगे। सर बटरेस कुछ नहीं होता, हाइट अगर ज्यादा हमारी ऊंची और लंबी अगर दीवार है तो बाहर की तरफ पलटने का डर रहता है, इसलिए पीछे की साइड हम क्या करते हैं, आलंब यानी सपोर्ट को प्रोवाइड करते हैं। जो सपोर्ट हम प्रोवाइड कराते हैं उसी को हम बटरेस के नाम से जानते हैं। बेटा कमेंट करिए क्या आपको समझ में आया।
सो गए क्या सब लोग? सभी लोग कमेंट करेंगे बेटा, सभी लोग, सभी लोग। To prevent very high and long wall from the tipping outwards, additional support is provided behind them at appropriate interval. This is called buttress या but, but या buttress हम लिख देते हैं यहाँ पे, buttress. At this place the thickness of the wall is increased by making offset in the wall or by erecting adjacent pillar. The buttress provides additional strength and lateral stability to the wall. ठीक है बेटा, चलिए चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, अब हमने यहां पे क्या कहा कि अब हम यहां पे क्या कर रहे हैं, ईंट की डिब्बे। ईंट की डिब्बी का मतलब क्या है बेटा, फ्रॉक। ईंट की डिब्बी, फ्रॉक को ईंट की डिब्बी भी कहते हैं। अच्छा जी, ध्यान से समझेंगे। ब्रिक की चपटी फलक में ध्यान देंगे बेटा, ईंट नहीं है बेटा, आप लोगों ने देखा होगा ये ईंट होता है, इसमें यहाँ पे मैन्युफैक्चरर का नाम होता है या जो ट्रेडर्स होते हैं, ट्रेडर्स होते हैं उनका नाम होता है यहाँ पे। तो इस वाला जो पोर्शन होता है ना बेटा, इसको किसके नाम से जाना जाता है, इसको फ्रॉक के नाम से जाना जाता है। कौन बताएगा बेटा कि अगर इस फ्रॉक का, अगर हमने यहाँ पे रेक्टेंगुलर लिया हुआ है, ठीक है ना, इस तरीके से, अगर इस रेक्टेंगुलर की जगह यहाँ पे कुछ इस तरीके से अगर फ्रॉग है तो इस, इस केस में हम इसकी साइज कितनी लेंगे, कौन बताएगा? ठीक है, कुछ अगर इस तरीके से सर्कुलर या अंडाकार इस तरीके से हो जाए तो हम यहाँ पे जो साइज ऑफ फ्रॉग होगा वो कितना होगा, और इस केस में तो हम जानते हैं ten is to four is to one centimetre होता है, ठीक है, लेकिन इस केस में कितना होता है, कोई कमेंट करके बताए। चलिए अब अगर बात करें यहाँ पे कि ब्रिक एक क्या होती है बेटा, चपटी फलक में एक तरफ दिल्ला बना रहता है। इस ईंट यानी जो ईंट होता है इसमें उत्पादक या ट्रेड का नाम क्या होता है, उभरा हुआ रहता है। डिब्बी का माप जो होता है यानी जो फ्रॉग है इसका जो माप होता है ten is to ten is centimetre into four centimetre, और जो गहराई होती है वो एक से दो सेंटीमीटर होती है। चिनाई में यह जो फ्रॉग होता है, ठीक है ना, डिब्बी का मतलब जो फ्रॉग है इसको ऊपर रखा जाता है और इनमें अच्छी प्रकार मसाला भर दिया जाता है ताकि दो क्रमागत रद्दों का बंधन मजबूती से बना रहे, ठीक है, यानी ये क्या करेगा, शियर स्ट्रेंथ को प्रोवाइड कराता है, ठीक है। दीवार के सबसे ऊपरी रद्दे तथा कुर्सी तल के ऊपर रद्दे में ईंट की डिब्बी नीचे की को ओर मतलब नीचे की ओर रखी जाती है।
ठीक है, ताकि ऊपरी सतह समतल प्राप्त हो। ठीक है, फ्रॉग आप लोगों ने जान लिया कि क्या होता है। सर फ्रॉग कुछ नहीं होता, फ्रॉग में जो मैन्युफैक्चरर होते हैं, जो ट्रेडर होते हैं, उनका नाम लिखा होता है, वहां पे मसाला एडिशनल सम भरते हैं बीस परसेंट। ध्यान देंगे बेटा, ट्वेंटी परसेंट मसाला ज्यादा लगता है ब्रिक मैसनरी में। अगर हम हटा दे फ्रॉक को तो ट्वेंटी परसेंट हमारा मसाला बच जाएगा, ध्यान देंगे। लेकिन ट्वेंटी परसेंट में हमें सीयर स्ट्रेंथ यानी जो एक ईंट एक दूसरे ईंट से क्या होता है, अच्छी तरीके से बंध जाता है, यानी सीयर की का काम करता है, इसलिए फ्रॉक को प्रोवाइड किया जाता है। ये हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, फायदेमंद होता है। ठीक है, इस केस में बेटा जो फ्रॉक की साइज होती है वो seven is to four is to one centimetre होती है। ठीक है, चलिए, in the flat face of the brick there is a, uh, there is a notch at one side, एक साइड एक नोच होती है, in which the trademark of the brick manufacturer is embossed. The size of the box is usually ten centimeter into four centimeter. ठीक है, ये क्या है, लंबाई है, ये क्या है, चौड़ाई है, और जो डेप्थ गहराई कहें या हाइट कहें वो वन टू टू सेंटीमीटर लिया जाता है। और हम क्या करते हैं, जब इसको मैसनरी किया जाता है, मैसन वर्क किया जाता है, तो यहाँ पे क्या किया जाता है, इसको टॉप पे रखा जाता है। ठीक है ना, सीधा करके, यानी जो हमारा मैन्युफैक्चरर या जो ट्रेडर का नेम है या फ्रॉग है वो ऊपर साइड होना चाहिए। किसको छोड़ के, जो हमारा पहला रद्दा होगा, यानी जहां से हमने जस्ट क्या किया है, स्टार्ट किया है अपने ब्रिक्स को, यानी जो बिल्कुल क्या होगा बेटा, आ, जो प्लिंथ बीम से सटा होगा जो ईंट, यानी जो रद्दा होगा, और जो हमारी छत पे जाएगा, ध्यान से समझेंगे सर, ये हमारा प्लिंथ बीम है, ध्यान से समझेंगे। आप ये कह रहे हैं सर ये प्लिंथ बीम है, प्लिंथ को बांध दिया है, हमने बताया है आपको चैप्टर नंबर फर्स्ट में। इस बिंद, इस जो हमारा क्या है बेटा, प्लिंथ है, इस प्लिंथ पे हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, इसके ऊपर हमें जोड़ाई करनी है ईंट की, तो हम पहला वाला जो रद्दा होगा उसमें जो मैन्युफैक्चरर का नेम होगा या फिर जो फ्रॉग होगा उसको नीचे साइड रखेंगे, ताकि ऊपर क्या है, एक फ्लैट सरफेस हमें मिल पाए। ये पहला वाला रद्दा है, यानी कोर्स वन है। अब इसके बाद जो ईंट हम यूज करेंगे उसमें क्या होगा, जो फ्रॉग है वो कैसा होगा, ऊपर साइड बढ़ाते चले जाएंगे, और जब हम छत लेवल पे पहुंच जाएंगे तब हम वहां पे क्या करेंगे, फिर से एक बार इसको पलट देंगे, ताकि हमें जो सबसे टॉप वाला क्या है रद्दा कैसा मिले, फ्लैट मिले। ठीक है, चलिए अब अगर बात करें यहाँ पे चिनाई में चाल या बॉन्ड, अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, डिफरेंट टाइप्स के बॉन्ड के बारे में पढ़ने वाले हैं। सर फ्लेमिश बॉन्ड क्या होता है, हेडर बॉन्ड क्या होता है, स्ट्रेचर्स बॉन्ड क्या होते हैं, इसके अलावा एसएलआर बॉन्ड, अगर हम ब्रिक के स्टोन की बात करें तो एसएलआर क्या होता है, इसके अलावा इंग्लिश बॉन्ड क्या होता है, डिफरेंट टाइप के हम यहाँ पे बॉन्ड के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो डिफरेंट टाइप्स के जो बॉन्ड यहाँ पे हम देखने वाले हैं, तो सबसे पहले ये समझना कि बॉन्ड क्या है।
तो हमने कहा कि ईंट या पत्थरों को दीवार में टिकाने की कला को चाल या बॉन्ड कहते हैं। भाई हम क्या कर रहे हैं, एक एक ईंट को ऐसे इस तरीके से जोड़ते चले जाते हैं, फिर इसके ऊपर इसके ऊपर। अगर हम इसको मसाला के द्वारा नहीं जोड़ेंगे तो क्या ये होगा, कोलैप्स हो जाएगा, गिर जाएगा। तो सर हम ये कह रहे हैं कि ईंट या पत्थरों को दीवार में टिकाने की जो कला है, आर्ट है, इसी को हम चाल या बॉन्ड कहते हैं। इस कला का ज्ञान रखने वाला ही मेसन या ब्रिक लेयर लेयर के नाम से जाना जाता है, जो मिस्त्री होते हैं। चाल एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें दीवार के ऊर्ध्वाधर जोड़ों की कॉन्टिन्यूटी स्वयं ही भंग हो जाती है। अतः ईंट चिनाई में बॉन्ड का महत्व है। बॉन्ड रहित चिनाई शीघ्र धराशायी हो जाती है। हवा जैसे ही चलेगा या कोई ढकेल दिया, पुश किया, हाथ लगा दिया तो क्या होगा, वो दीवार गिर सकती है, इसके चांसेस होते हैं। तो एक बार कमेंट करके बेटा बताएंगे कि क्या आपको अभी तक जितना आप लोगों ने पढ़ा, क्या आप लोगों को समझ में आया, फटाफट बताइए। चलिए अब बात करें बेटा, तो हमने यहां पे क्या देखा कि बॉन्ड क्या होते हैं, ठीक है। अब बॉन्ड के अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे, तो हम किसकी बात करने वाले हैं यहाँ पे कि चाल या बॉन्ड के प्रकार तथा उपयोग, यानी जो डिफरेंट टाइप्स के हम बॉन्ड यहाँ पे पढ़ने वाले हैं उसका यूज कहाँ होता है और हम उसको बॉन्ड को कैसे बनाते हैं, ईंट को कैसे रखते हैं, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो बात करें अगर यहाँ पे बॉन्ड की, तो डिफरेंट टाइप्स के बॉन्ड हमारे पास होते हैं, जैसे stretcher bond, header bond, English bond, Flemish bond, racking bond, garden wall bond, zigzag bond. ये डिफरेंट टाइप्स के बॉन्ड होते हैं। इसका मतलब ये है कि डिफरेंट डिफरेंट बॉन्ड में हम अलग अलग तरीके से ब्रिक की जुड़ाई करते हैं या फिर ईट सॉरी किसके स्टोन की यानी पत्थर की जुड़ाई हम करते हैं, ठीक है। ओके बेटा, चलिए तो अगर हम यहाँ पे बात करें स्ट्रेचर या पट्टी चाल, ठीक है, स्ट्रेचर्स और स्ट्रेचिंग बॉन्ड में क्या होता है। और सबसे पहले स्टार्ट करेंगे स्ट्रेचर से, फिर वन बाय वन हम क्या करेंगे डिफरेंट टाइप्स के बॉन्ड के बारे में हम यहाँ पे पढ़ लेंगे, समझते हैं। हमने ये कहा स्ट्रेचर बॉन्ड क्या होता है, समझेंगे। लास्ट लेक्चर में यानी जो हमारा प्रीवियस ईयर लेक्चर था बेटा, उसमें हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में समझा था, जिसमें हमने हेडर के बारे में भी बताया था और स्ट्रेचर्स के बारे में भी बताया था, क्लोजर्स क्या होते हैं, बॉन्ड क्या होता है, कोर्स क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में हम लोगों ने बात किया हुआ था बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है, फिगर के थ्रू। अब यहाँ पे बात आती है कि सर स्ट्रेचर क्या होता है। स्ट्रेचर क्या होते हैं बेटा, सबसे पहले अगर कोई पूछे कि मान लीजिए ये एक ईंट है, कोई पूछे कि स्ट्रेचर हम किसको कहेंगे, ईंट है मान लीजिए, ये ईंट है, तो आप कहेंगे कि जब हम क्या करते हैं, जो लंबाई को कंसीडर कीजिए और इसको किसको कंसीडर कीजिए, इसके डेप्थ को कंसीडर कीजिए। जो लंबाई, ये लंबाई और ये जो हमारी डेप्थ है, इन दोनों को कंसीडर कीजिए, इसकी चौड़ाई को हम कंसीडर नहीं कर रहे हैं, ध्यान देंगे बेटा, चौड़ाई को हम कंसीडर नहीं कर पा रहे हैं, तो हम इसको क्या कहेंगे कि सर ये स्ट्रेचर है, ठीक है। सामने से देखने पे जब अगर हमें लॉन्गिट्यूडनल ये वाला फेस दिखाई दे जिसमें लंबाई दिखे और इसकी डेप्थ दिखाई दे, तो हम कहेंगे कि ये हेड, ये स्ट्रेचर है। अगर हम इसी को माथा, देखिए हेडर का मतलब क्या है, माथा, अगर हम इसी को कुछ इस तरीके से अगर बना दें तो सामने से हमें क्या दिखाई देगा, ये वाला पोर्शन दिखाई देगा। यानी जब हमें लेंथ नहीं दिखाई दे रहा, सामने से देखने पे हमें चौड़ाई और गहराई यानी डेप्थ दिखाई देता है, तो हम उसको क्या कहते थे, उसको कहते थे सर ये हेडर है, ठीक है। तो अब समझेंगे यहाँ पे, जब किसी रद्दे को ध्यान से समझेंगे बेटा, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एग्जाम में आया हुआ है बेटा प्रीवियस ईयर में। जब किसी रद्दे को सामने से देखने पर, ध्यान से समझेंगे बेटा, जब कोई रद्दा है, ठीक है ना, ईंट की जुड़ाई हुई है, सामने से जब आप देखते हैं तो क्या दिखाई देता है आपको, लंबाई और मोटाई दिखता है, या लंबी पट्टी दिखाई दे तो यह स्ट्रेचर या पट्टी चाल कहलाती है, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, स्ट्रेचर या पट्टी चाल कहलाती है। सामने से देखने पे हमें क्या दिखाई दे रहा है, लंबाई और मोटाई, ठीक है, हमने बताया। अब यह चाल आधी ईंट मोटी दीवारों के लिए जो मुख्यतः जो नॉन लोड बियरिंग वॉल होती है, ध्यान देंगे बेटा, अगर आधा है ना, जैसे मान लीजिए कि कोई दीवार आपने बनाया, उस पे दीवार के अलावा वॉल के अलावा, जैसे मान लीजिए ब्रिक का बनाया हमने, तो ब्रिक का जो दीवार है उसके अलावा उस पे कोई भी एडिशनल लोड नहीं आ रहा है, तो हम उसको क्या कहेंगे, नॉन लोडिंग या नॉन लोड बियरिंग वॉल भी अब होती है, ठीक है, इसे भी अपनाई जाती है। आधी ईंट मोटी दीवार पर्दा, पर्दा का मतलब क्या है, पार्टीशन, ठीक है ना बेटा, पर्दा यानी विभाजक, परिसर, मुंडेर, स्नानगृहों व चारगाहों की दीवारों के लिए बनाई जाती है। तो बेटा यहाँ पे हमने ये देखा कि जो स्ट्रेचर क्या है सर, कि जब हम ईंट को इस तरीके से ऐसे ही हम क्या कर रहे हैं कि ईंट को जोड़ते चले जा रहे हैं इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से हमने क्या कहा कि ईंट को आप जुड़ाई करते चले जाइए और सामने से जब आप देखते हैं, जब आप सामने से देखते हैं तो लंबाई और मोटाई दिखाई देती है। तो इस तरीके का जो हमारा क्या होता है बेटा, Masonry होता है, जो Masonry वर्क करते हैं और जो हमारा बॉन्ड बनता है, इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को स्ट्रेचर या हम पट्टी चाल कहते हैं। यह चाल आधी ईंट की अगर है तो हम उस पर क्या करेंगे, नॉन लोड बियरिंग वॉल्स उसको बोलते हैं। इसके अलावा इसको हम परिसर, मुंडेर और जो हमारे किचन्स होते हैं, बाथरूम होते हैं, वहां पे भी इसको देखने को हमें मिल जाता है। When a course is seen from the front, length and thickness of the Bricks or a long strip is visible, it is called a stretcher और स्ट्रिप चाल के नाम से इसको हम जानते हैं। अब अगर बात करें कि दिस जो हमारी ब्रिक होती है बेटा, ध्यान देंगे, ये जो ट्रिक होती है अडॉप्टेड किया जाता है हाफ ब्रिक के लिए, जहां पे नॉन लोड बियरिंग वॉल्स इसको हम के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अब समझते हैं आगे। अब देखिए यहां पे तो हमने हेडर के बारे में, स्ट्रेचर के बारे में देखा, अब हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, यहां पे हेडर के बारे में पढ़ने वाले। हेडर क्या होता है बेटा कि हमने कहा जब हम ईंट का माथा देखते हैं, माथा का मतलब इस तरीके से सामने से, तो हमें इसका क्या दिखाई देता है, चौड़ाई और मोटाई दिखाई देता है, यही तो दिखाई देता है बेटा। तो जब हम ईंट को ध्यान से समझेंगे बेटा, जब सामने से देखने पर, जब फ्रंट से देखने पर दीवार के रद्दे में रखी सभी ईंटों का माथा, ठीक है, माथा का मतलब क्या है, चौड़ाई और मोटाई दिखाई देती है, तो इसे हम हेडर या हिंदी में तोड़ा चाल भी कहते हैं के नाम से जाना जाता है। यह चाल गोलाकार दीवारों के लिए, ध्यान देंगे बेटा, अगर सर्कुलर वॉल है के लिए अपनाई जाती है, यानी अगर हमें सर्कुलर दीवार बनाना है, यानी गोलाकार अगर हमें बनाना है, तो वहां पे हम हेडर को, हेडर चाल्स को प्रीफर करते हैं, वहां पे ये ये सुटेबल होता है। यह चाल गोलाकार दीवारों के लिए अपनाई जाती है, जैसे कुआं का गोला, जब कुआं आप बनाते हैं ना, ईंट की जुड़ाई करते हैं कुछ इस तरीके से, तो वहां पे क्या दिखाई देता है हमें, हेडर, कुछ इस तरीके से जुड़ाई करते हैं, कुछ इस तरीके से ईंट को हम क्या करते हैं, जुड़ाई करते चले जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से, यानी जहां पे अगर हमें कुओं का गोल करना या फिर कारखानों में चिमनी बनाना, चिमनी भी सर्कुलर होती है, संकुल कोन टाइप का होता है, या बरामदों की महराबें, आर्चेस, या फिर पुलों की डाट हो गई, वहां पे हम बेटा क्या करते हैं, इस हेडर बॉन्ड को प्रीफर करते हैं। ठीक है, तो वहां पे क्या होता है कि ये हम बॉन्ड को, हेडर बॉन्ड को प्रीफर करते हैं। चलिए, तो हमने कहा कि when the head, यानी हेड का मतलब क्या है बेटा, किसको कह रहे हैं, ईंट के विड्थ को और थिकनेस को कंसीडर किया जाता है, तो हम क्या कहते हैं, इसी को विजुअल होते हैं, तो इसी को हम किसने, किसके नाम से जानते हैं, इसी को हम नाम से जानते हैं हेडर या ब्रोकन मूव के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये कहां पे एडॉप्ट किए जाते हैं, जहां पे सर्कुलर वॉल हो, सच एज फॉर एग्जांपल क्या है इसके, वॉल्स ऑफ वेल, वेल के जो वॉल होते हैं, चिमनी फैक्ट्रीज होती हैं, और आर्चेस ऑफ वेरांडा, फिर इसके बाद abutments of bridges ETC. This trick is also used in foundation, ये फाउंडेशंस में भी यूज किए जाते हैं ये ट्रिक को। ठीक है, तो ये हमारा क्या था बेटा, हेडर बॉन्ड था। ठीक है, चलिए अब अगर बात करें यहां पे इंग्लिश बॉन्ड, ध्यान से समझेंगे बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए बेटा। अगर हम बात करें यहाँ पे इंग्लिश या अंग्रेजी बॉन्ड, इंग्लिश बॉन्ड क्या है, जब सामने से देखने पर, यानी जब हम फ्रंट से देखते हैं, दीवार के एक रद्दे में सभी हेडर तथा उसके ऊपर वाले रद्दे में सभी स्ट्रेचर एकांतर रद्दाक्रम में दिखाई पड़े तो यह इंग्लिश या अंग्रेजी चाल कहलाती है। कहने का मतलब यह है कि बेटा हम क्या कर रहे हैं कि हम ईंट की जुड़ाई कर रहे हैं। किस तरीके से कर रहे हैं, ईंट की हम क्या कर रहे हैं बेटा, जुड़ाई कर रहे हैं। ध्यान से समझेंगे, देखिए ये ईंट है, इस तरीके से हम ईंट को जोड़ते चले जा रहे हैं। ध्यान से समझेंगे बेटा, कहने का सेंस क्या है। देखिए अब समझेंगे, देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे, आप ध्यान से देखिए, इस जो दीवार की जुड़ाई है इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ये दिखाई देगा कि सर आप एक रद्दा, अगर हम बात करें जैसे मान लेते हैं ये वाला, तो यहाँ पे क्या है कि इसका केवल माथा दिख रहा है, ठीक है, ये कौन सा है, हेडर है। ध्यान से समझेंगे, यानी यहाँ पे सर आप आधी ईंट को कंसीडर कर रहे हैं, या हम ये कहें कि हम माथे को कंसीडर कर रहे हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हमें क्या हो रहा है, अब देखिए ये स्ट्रेचर आ गया, यहाँ पे क्या है स्ट्रेचर, यहाँ पे स्ट्रेचर बॉन्ड है और यहाँ पे क्या है हेडर, यानी एक रद्दा हमने हेडर रखा, फिर दूसरा हमने किसको रखा, स्ट्रेचर रखा, फिर हमने किसको रखा, हेडर को रखा, फिर हमने किसको रखा, स्ट्रेचर को रखा, स्ट्रेचर। तो इसको हम क्या कहते हैं, अगर इस तरीके से ईंट की जोड़ाई हो रही है ना बेटा, तो इस तरह की जो चाल है, इस चाल को किसके नाम से जाना जाता है, इंग्लिश बॉन्ड के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इसको इंग्लिश बॉन्ड के नाम से जाना जाएगा। चलिए, तो हमने क्या कहा कि जब सामने से आप देखते हैं तो दीवार के एक रद्दे में सभी हेडर दिखाई देंगे और दूसरे वाले पे क्या दिखाई देगा बेटा, स्ट्रेचर होगा, फिर हेडर, फिर स्ट्रेचर, यानी अल्टरनेट क्या हो रहा है, हेडर स्ट्रेचर, हेडर स्ट्रेचर, यानी एक पूरा का पूरा चाल जो है क्या हो रहा है, हेडर, फिर दूसरा उसके ऊपर स्ट्रेचर, फिर तीसरा हेडर, फिर चौथा कौन सा स्ट्रेचर। तो इस तरीके से जो हमारी बॉन्ड बनती है दीवार के, उसको हम किस नाम से जानते हैं, इसको सर हम इंग्लिश बॉन्ड के नाम से जानते हैं। बहुत है ये इंपॉर्टेंट है बेटा आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, एग्जाम में पूछा गया है बेटा प्रीवियस ईयर पे। अब बेटा आपको ये पता करना पड़ेगा और आपको ये जानना पड़ेगा कि सर इंग्लिश बॉन्ड का प्रयोग कहाँ पे करते हैं। तो हमने कहा कि जो इंग्लिश बॉन्ड का प्रयोग जो किया जाता है ना, वो कहाँ पे किया जाता है बेटा, ध्यान से समझेंगे।
अंग्रेजी चाल अन्य सभी चालों से अधिक सरल तथा सुदृढ़ यानी मजबूत होती है। अब सभी राजकीय निर्माण में अंग्रेजी चाल ही अपनाई जाती है। जितने भी बेटा गवर्नमेंट, जितने भी सरकारी काम किए जाते हैं, सारे के सारे जहां पे भी आप क्वार्टर वगैरह देखते हैं, चाहे वो रेलवे का हो, चाहे आप जेई बन जाएंगे जो आपका होगा, अगर नया निर्माण जो अब के समय में पैटर्न जो फॉलो किया जा रहा है वो कौन सा फॉलो किया जा रहा है, इंग्लिश बॉन्ड का, तो वहां पे इंग्लिश बॉन्ड को हम क्या करते हैं, वहां पे एग्जाम्पल देख सकते हैं, वहां पे इसी तरीके से जोड़ाई आपको देखने को मिलेगी। तो ये कहेंगे आप कि जितनी भी गवर्नमेंटेड कंस्ट्रक्शन हो रही है सारे में अंग्रेजी चाल का महत्व है, वहां पे अपनाया जाता है। इस चाल में कम समय लगता है, ध्यान से देंगे बेटा, इस चाल में समय कम लगता है और दीवार के मध्य भाग में ही कहीं तोड़ा नहीं ल-, लगाना पड़ता है। इस चाल में प्रत्येक जो बेटा मोटाई की दीवार मजबूती से बनाई जा सकती है, यानी ये क्या होता है कि बहुत मजबूत होता है, सिंपल होता है। इसीलिए जितनी भी गवर्नमेंटेड कंस्ट्रक्शंस होती हैं, गवर्नमेंट जितनी भी काम कराती है, कोई बिल्डिंग्स तैयार कराती है, तो वहां पे इंग्लिश बॉन्ड का प्रयोग किया जाता है। इंग्लिश बॉन्ड कुछ नहीं होता, एक जो रद्दा है, ठीक है ना, उसको हम क्या कर रहे हैं, हेडर कर रहे हैं, दूसरा स्ट्रेचर, फिर हेडर, फिर स्ट्रेचर, इस तरीके से जोड़ाई की जाती है। बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम में डेफिनेटली। सर इसमें क्वीन, क्वीन क्लोजर क्या होता है? अच्छा बेटा देखो, क्वीन क्लोजर आगे आने वाला है बेटा, मैं एक एक के बारे में बताऊंगा, ठीक है ना। क्वीन क्लोजर्स के बारे में हमने बात किया हुआ था, ठीक है ना। क्वीन क्लोजर क्या होते हैं बेटा, देखिए किंग क्लोजर और क्वीन क्लोजर दो टाइप्स के बारे में हमने बात किया था लास्ट लेक्चर में, अगर आप देखे होंगे। तो हमने क्या कहा, देख लीजिए, मैं यहां पे समझा देता हूं आपको। देखिए जब हम ईंट है, ये ईंट है, इस ईंट को इसके चौड़ाई का हाफ और यहां इस जो लंबाई है इसके हाफ, इस तरीके से आप काट दीजिए, ये वाला पोर्शन कट गया, कट गया। अब इसके बाद ये जो बचा हुआ है ना बेटा ईंट जो हमारा, इसको हम किसके नाम से जानते हैं, किंग क्लोजर के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो हम इसको क्या कहते हैं, किंग क्लोजर बोलते हैं। क्वीन क्लोजर क्या होता है बेटा, जैसे मान लीजिए ये हमारा क्या है, ईंट है। जब हम इस ईंट को लंबाई के डायरेक्शंस में हाफ कर दिए, यानी अब ये लंबाई की दिशा में हमने क्या किया, इसको हाफ कर दिया जस्ट। अब ये एक ये पार्ट, एक ये पार्ट, तो इसको हम क्या कहेंगे बेटा, इसको क्वीन क्लोजर्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसी के नाम से हम जानते हैं। ये वाला कौन सा है, इसको हम बोलते हैं किंग क्लोजर, ठीक है, इसको किंग क्लोजर और इसको क्वीन क्लोजर के नाम से जाना जाता है, ठीक है बेटा, समझ में आया बेटा। चलिए तो आपने यहाँ पे देख लिया कि हम कहाँ पे यूज इसका करते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश बॉन्ड का प्रयोग राजकीय निर्माण में किया जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बेटा इंग्लिश बॉन्ड वही आया कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, हेडर एक रैक में, ठीक है ना, एक रैक में यहाँ पे हेडर, देखिए ये स्ट्रेचर हो गया, फिर यहाँ पे हेडर हो गया, इसी तरीके से जुड़ाई करते हैं बेटा। यहाँ पे स्ट्रेचर लंबाई यहाँ पे पूरी देख पा रहे हैं आप, लेकिन यहाँ पे कितनी लंबाई और चौड़ाई क्या है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सेम ही है, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ स्क्वायर टाइप का बनेगा। तो इस तरीके की अगर जुड़ाई हो रही है, एक रद्दा पूरा स्ट्रेचर, फिर एक रद्दा पूरा हेडर, फिर अगला, फिर स्ट्रेचर पूरा रद्दा, फिर यहाँ पे हेडर, तो इस तरीके से जो जुड़ाई की जाती है उसको किस नाम से जाना जाता है, इंग्लिश जो हमारा बॉन्ड बनता है वो इंग्लिश बॉन्ड कहलाता है, ठीक है। इसका यूज कहां पे किया जाता है बेटा, जितने भी हमारे गवर्नमेंटल या गवर्नमेंट कंस्ट्रक्शंस किए जाते हैं सारे में हम इसी पैटर्न्स को फॉलो करते हैं। चलिए अब देखिए, अब आ गया यहाँ पे फ्लेमिश बॉन्ड। ध्यान से समझेंगे बेटा, फ्लेमिश बॉन्ड, फ्लेमिश बॉन्ड क्या होता है कि यहाँ पे हम इस चाल में एक ही रद्दे में बारी बारी यानी अल्टरनेट हेडर तथा स्ट्रेचर लगाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपके एग्जाम में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर का सारा सारा चल रहा है बेटा। यहाँ पे आपको जितना भी पढ़ाया जा रहा है ना, सारा का सारा प्रीवियस ईयर तो रहता ही रहता है, जो आपकी एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस होते हैं ना वो भी इसी में आ जाते हैं बेटा। तो आप ऐसे नहीं समझेंगे कि नहीं सर ये जो आप पढ़ा रहे हैं एग्जाम में नहीं आएगा, अरे ये प्रीवियस ईयर है, आप उठा के चेक करिए। आप लोग चेक नहीं करते हैं, लगता है जो दीपावली का जो नशा है ना वो अभी उतरा नहीं है आप लोगों का। मुझे जहां तक लगता है कि ये जो आप लोगों का पढ़ाई वाला पैटर्न है, जो फ्लो है, वो छठ के बाद ही बनेगा, जहां तक मुझे कमेंट के माध्यम से या लाइव जो बच्चे जुड़ रहे हैं उससे पता चल रहा है कि आप लोग जो पढ़ाई का फ्लो बनेगा वो छठ के बाद ही बनेगा। कोई बात नहीं बेटा, लेकिन आप लोग एक घंटे निकाल सकते हो पढ़ाई के लिए, अपने भविष्य के लिए। अगर आप एक घंटे नहीं निकाल पा रहे हैं तो फिर तो बेकार है, कोई मतलब नहीं है बेटा। अभी आप लोग डिप्लोमा कर रहे हैं, आपको शायद जिंदगी के बारे में, आपको जीवन के बारे में, आपको कैरियर के बारे में, आपको समाज के बारे में, आपको पैसे के बारे में, आपको इज्जत के बारे में कुछ भी पता नहीं है बेटा। मेरी बात को आप सीरियसली मानिएगा, आपको कुछ नहीं पता बेटा। पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगे, कैरियर में सक्सेस नहीं होंगे ना बेटा, हर एक तरह से धक्का खाएंगे, कोई नहीं पूछता। समय बहुत बदल चुका है बेटा, समय इतना ज्यादा परिवर्तन हो चुका है कि आप वहां तक सोच भी नहीं पाते हैं। डिप्लोमा के बच्चों की आईक्यू लेवल क्या होती है बेटा, हमसे ज्यादा कोई नहीं समझ सकता, ट्रस्ट मी।
मेरे पास बहुत सारे बच्चे होते हैं बेटा, जब हम फेस टू फेस भी मिलते हैं ना, चेहरा देख के बता देते हैं कि बच्चे का भविष्य क्या है, ये कहाँ तक जाएगा। बेटा अनुभव है, इसलिए मैं बता रहा हूं आपको, अनुभव के आधार पे आप लोग जितना लाइटली चीजों को लेते हैं उतनी जिंदगी आसान नहीं होती, ठीक है। एक एक वैकेंसी के लिए ना बेटा लाखों लाखों लोग फॉर्म भर रहे हैं। बहुत गंदा हिसाब किताब है मार्केट का बेटा, आप समझ नहीं पाएंगे। अभी आप लोग अनमेच्योरिटी में जी रहे हैं और आप जिस दिन अनमेच्योरिटी से बाहर निकलेंगे, मैच्योर होंगे, आपको समाज के बारे में, आपको एजुकेशंस के बारे में, आपको शिक्षा के बारे में जिस दिन पता चल जाएगी नहीं पावर, उस दिन आपको लगेगा कि सर क्या बोल रहे थे, ठीक है। मैं देख पा रहा हूं कि आप लोग लाइव आते नहीं है, क्या मतलब है? आप लोगों को इतना अच्छा कंटेंट तैयार करने में, पिक्चर्स को बनाने में, पीपीटी को तैयार करने में बहुत टाइम लगते हैं बेटा। आपके एक घंटे की जो क्लास होती है पाँच से छः, इसके पीछे बेटा दो से ढाई घंटे का मेहनत होता है। एक लेक्चर्स को लेने में तीन तीन चार, साढ़े तीन तीन, चार चार घंटे लगते हैं एक लेक्चर्स को तैयार करने में और लेने में, लेकिन आप लोग सीरियस नहीं लेते हैं। समय रहते बेटा अगर आप समझ गए तो ठीक है, अदरवाइज वक्त से बड़ा कोई टीचर नहीं होता बेटा, हम भी टीचर नहीं है। वक्त बहुत अच्छे अच्छे लोगों को सिखा देता है जिंदगी जीना कैसे सिखा सिखाया जाता है, चलना है। आप लोग सीरियस ही नहीं लेते हो। कितने टैलेंटेड टैलेंटेड बच्चे बेटा घूम रहे हैं मार्केट में, कोई वैल्यू नहीं है, दस हजार की नौकरी नहीं मिल पा रही है। यही हिसाब किताब रहा ना बेटा, मैं सीरियसली बता रहा हूँ, सारे के सारे वीडियो डिलीट करवा दूंगा एक मिनट में, एक मिनट भी नहीं लगेगा बेटा। उसके बाद आप पढ़ते रहना जहां से मन वहां से। देखिए फ्लेमिश बॉन्ड की बात करें अगर हम यहाँ पे, क्या है Flemish bond? Flemish bond sir इससे पहले आपने बताया था सर, इससे पहले आपने बताया था किसके बारे में? इंग्लिश बॉन्ड के बारे में। और अब हम बात कर रहे हैं किसकी? फ्लेमिश बॉन्ड की। दोनों में डिफरेंस क्या है ध्यान से समझेंगे, ठीक है, ध्यान से समझेंगे बेटा। हमने क्या कहा कि इंग्लिश बॉन्ड में हम ये देख पा रहे थे कि जो हमारी ईंट की जुड़ाई हो रही थी, अगर हम इस एरिया की बात करें, दीवार की अगर हम बात करें,
अगर देखिए नीचे की ओर चला रहा हो तो का भार घटा हुआ महसूस होगा। ईंट का भार
अगर इस दीवार की अगर हम पार्टिकुलर बात करें तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं,
मेरा भार घटा हुआ महसूस होगा। महसूस होगा। फिर अब दो
देखिए हम बात कर रहे हैं यहाँ पे किसकी, इंग्लिश बॉन्ड की। इंग्लिश बॉन्ड में ये देख रहे थे कि यहाँ पे स्ट्रेचर है, यहाँ पे स्ट्रेचर है, स्ट्रेचर है, फिर जब अगला रद्दा आएगा, एक रद्दा खत्म, अब दूसरा रद्दा जब आएगा तो इसमें हम क्या करेंगे, हेडर को डालेंगे, ठीक है, हेडर प्रोवाइड करेंगे। फिर इसके बाद जो अगला रद्दा आएगा उसमें क्या होगा, स्ट्रेचर होगा। फिर अगला रद्दा आएगा उसमें क्या होगा, हेडर होगा। तो इस तरीके का जो हमारा बॉन्ड बन रहा है ना, ठीक है, जब हम सारे आपस ईंट में चिनाई कर रहे हैं, सारे ईंट को आपस में क्या कर रहे हैं, बॉन्ड प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके का जब हमारा चाल होता है तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम इंग्लिश बॉन्ड के नाम से जानते हैं। अब हम किसकी बात करेंगे बेटा, फ्लेमिश बॉन्ड की। तो फ्लेमिश बॉन्ड क्या होती है, ठीक है, अब यहाँ पे बात करें कि फ्लेमिश बॉन्ड क्या होता है। फ्लेमिश बॉन्ड बेटा क्या होता है कि इस फ्लेमिश बॉन्ड में हम क्या करते हैं, यहाँ पे अल्टरनेट चलते हैं। कैसे अल्टरनेट चलते हैं समझेंगे। यहाँ पे देखिए, पहला हमने क्या किया, स्ट्रेचर यूज किया। अब हम दूसरा क्या करेंगे, हेडर यूज करेंगे, फिर अगला स्ट्रेचर, ऐसे ही हम तो क्या करेंगे, रद्दे को बढ़ाते चले जाएँगे। दूसरा आएगा, फिर हम क्या करेंगे, हेडर, फिर स्ट्रेचर, फिर यहाँ पे हेडर, फिर यहाँ पे स्ट्रेचर। यानी यहाँ पे क्या है बेटा कि हम कोर्स, जो पार्टिकुलर एक कोर्स है, ये जो कोर्स है इसी में header stretcher, header stretcher, header stretcher, इस तरीके से ईंट की जुड़ाई करते हैं। तो तो हम इसको क्या कहेंगे, फ्लेमिश कहेंगे। और जब हम एक पूरे बॉन्ड को, यानी हम कह सकते हैं पूरे कोर्स को हमने स्ट्रेचर बनाया, फिर हेडर बनाया, फिर स्ट्रेचर बनाया, फिर हेडर बनाया, फिर स्ट्रेचर, फिर हेडर, तो इसको हम क्या कहेंगे, इंग्लिश बॉन्ड कहेंगे। और जब हम अल्टरनेट चलते हैं, अल्टरनेट का मतलब ये है कि पहले हेडर या स्ट्रेचर, फिर यहाँ पे जैसे header stretcher, header stretcher, header stretcher, तो इस तरीके का जो बॉन्ड बनता है, इस तरीके का जो बॉन्ड बनता है, इसको हम क्या कहेंगे, फ्लेमिश बॉन्ड के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए
शून्य हो जाएगा। शून्य हो जाएगा। जाएगा।
चलिए
यदि
अब बात करें यहाँ पे, अब यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्लेमिश बॉन्ड क्या हो गया सर, देखिए फ्लेमिश बॉन्ड की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो फ्लेमिश बॉन्ड क्या होता है, अभी हमने बताया ना कि अल्टरनेट यूज करते हैं किसको, हेडर को, स्ट्रेचर को। ठीक है, तो अब अगर बात करें यहाँ पे कि इस चाल में एक ही रद्दे में हम अल्टरनेट क्या कर रहे हैं, पहले तो हमने हेडर रखा या फिर स्ट्रेचर रखा, फिर हेडर रखा, फिर स्ट्रेचर रखा। तो इस तरीके से दीवार के सभी रद्दों में यही क्रम अपनाया जाता है, जिसको हम फ्लेमिश के नाम से या फ्लेमिश बॉन्ड के नाम से हम जानते हैं। ठीक है ना, तो इस तरीके से हम इस बॉन्ड को बनाते हैं। और इसका यूज कहाँ पे किया जाता है बेटा, इसका यूज कहाँ पे आता है, तो इंग्लिश चाल के बाद ही इसका नंबर आता है, यानी इंग्लिश के बाद फ्लेमिश का। फ्लेमिश चाल देखने में अंग्रेजी चाल से अधिक सुंदर लगती है बेटा, ये ज्यादा देखने में बढ़िया लगती है, देखने में तो बढ़िया लगती है, परंतु यह स्पष्ट है कि यह चाल अंग्रेजी चाल से कमजोर होती है। लेकिन ये यहाँ पे ड्रॉबैक एक आ गया कि इंग्लिश बॉन्ड से ये कमजोर है, ठीक है, तो होती है। और श्रमिक व्यय यानी जो लेबर्स होते हैं उनकी भी कॉस्ट यहाँ पे ज्यादा आती है as compare to English bond. तो जब दीवार सतह पर प्लास्टर न करना हो, यह चाल सुंदर दिखती है। अगर दीवार पे प्लास्टर नहीं करना है तब आप इसको यूज करिए, लेकिन एक चीज है कि ये कमजोर होगी दीवार, ठीक है। तो प्लास्टर करने पर सभी चालें क्या होती हैं, ढक जाती हैं। यूरोप के कुछ भागों में इस चाल का काफी प्रचलन था, जो अभी नहीं है, ठीक है, क्योंकि एडवांस, अ, जानते हैं टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, हम मजबूती ज़्यादा से ज़्यादा चाहते हैं, इसलिए हम क्या कर रहे हैं कि इन सारे बॉन्ड जो है, जो हमारा फ्लेमिश बॉन्ड है, इसका प्रयोग कम ही किया जाता है। टेम्परेरी अगर वर्क हम कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क कर रहे हैं, तो वहां पे हमें ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर बात करें यहाँ पे तो यूजेस हमने देख लिया, ठीक है। अब समझिए फ्लेमिश बॉन्ड के बारे में बेटा, यहाँ पे इंग्लिश टर्म है कि हमने कहा कि इस मेथड, इस मेथड में हेडर एंड स्ट्रेचर्स को इंस्टॉल किया जाता है, यूज किया जाता है, अल्टरनेट किया जाता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो बॉन्ड बनती है, इस बॉन्ड को हम किसके नाम से जानते हैं, फ्लेमिश बॉन्ड के नाम से जानते हैं। चलिए बोलिए बजरंग बली, बोलिए भाई, बजरंग बली की भी सुन लेते हैं, वो सबकी सुनते हैं।
हो गई बंद।
नहीं भाई कहाँ आ जा रहे हो, क्लास ले लेने दो, क्लास चल रही है,
अच्छा मतलब
उधर जाओ, उधर जाओ, कैमरे में आ जाओगे,
पाँच सौ रुपये।
जाओ सर अभी क्लास ले रहे हैं। चलो तो ठीक है ना, ये देखिए in this method header and sticks को हम क्या करते हैं, इंस्टॉल करते हैं। और ये क्या है बेटा कि इस तरीके से जो बॉन्ड बनते हैं, इस बॉन्ड को हम क्या कहते हैं, फ्लेमिश बॉन्ड के नाम से जानते हैं। I am watching your first time, you are a perfect teacher, I am trying to do my best, I am not perfect teacher. Sachin Kumar ने गलत बोला है, मैं नहीं मानता इसे, मैं परफेक्ट टीचर नहीं हूं, मैं बस टीचर हूं। परफेक्ट बनने में मुझे भी दस साल लगेंगे, कम से कम दस साल लगेंगे बेटा। चलिए
सर तो है नहीं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इंग्लिश बॉन्ड के बारे में भी हमने बताया कि इसका यूज कहाँ पे करते हैं, तो जहां पे इसका यूज हम कहाँ पे करते हैं, जैसे हमने बताया यहाँ पे कि यूरोप के जो कुछ कंट्री हैं वहां पे यूज देखने को मिलता है, लेकिन ये क्या है, कमजोर होती है, इसलिए इसका यूज क्या है, जनरली हम अवॉइड करते हैं, नहीं करते हैं, ठीक है। चलिए अब आती है रेकिंग बॉन्ड। अब देखिए अगला हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, अरे यार डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, तुम बाहर निकल जाओ, ठीक है ना। अब यहाँ पे इधर हो जाओ, अगर बात करें यहाँ पे रेकिंग बॉन्ड की, रेकिंग बॉन्ड क्या है, ठीक है ना। रेकिंग बॉन्ड क्या है कि इसमें भी हम क्या करते हैं कि दीवार को जोड़ते तो हैं, सारा दीवार तो जोड़ ही रहे हैं, ईंट को कभी पलट के आगे पीछे करके हम क्या कर रहे हैं, कभी लेंथ वाइज, कभी उसके माथा को जोड़ रहे हैं, फिर हम अल्टरनेट कर रहे हैं, कभी हम एक ही कोर्स को कर रहे हैं, यानी ईंट को अलग-अलग तरीके से जोड़ाई हो रही है, ठीक है। उसी में अगला ये क्या है हमारा आ रहा है तिरछी या आड़ी चाल, यानी रेकिंग बॉन्ड। इसमें क्या होता है बेटा, जो ईंट की जुड़ाई करते हैं ना, इसमें क्या होता है, तिरछा करते हैं। सिंपल सी चीज है बस। जैसे दीवार क्या होती है नॉर्मली आपको कैसे देखने को मिलती है सर, दीवार तो नॉर्मली हमें ऐसे देखने को मिलती है, कैसे देखने को मिलती है आप जानते हैं कि दीवार ऐसे है, ये मान लेते हैं दीवार है, और ये इस तरीके से हमें देखने को मिलती है सर, यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से हमें जुड़ाई देखने को मिलती है सर नॉर्मली। लेकिन इसमें जो रेकिंग मेथड होता है, रेकिंग बॉन्ड में हम इसी ईंट को क्या करते हैं, तिरछा जोड़ देते हैं। तो इसमें कौन सी बड़ी चीज है, इसी को क्या करिए, कुछ इस तरीके से करिए, ठीक है, यहाँ पे कुछ स्लोप दे दीजिए, इसे तिरछा कर दीजिए, और यहाँ पे क्या करिए, कुछ इस तरीके से जो जुड़ाई होती है बेटा, इसको हम क्या कहते हैं, रेकिंग मेथड बोल देते हैं। सिंपल सी चीज है, इसको थोड़ा सा टेपर्ड कर दीजिए। तो अब देखिए, ठीक है, अब समझेंगे यहाँ पे थोड़ा सा आप थ्योरी की तरफ चलेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा। अब देखिए रेकिंग बॉन्ड, ठीक है, तिरछी। अब देखिए जब हमने क्या कहा कि जब ईंट को, हमने क्या कहा कि जब ईंट को आड़ी या तिरछी स्थिति में दीवार में रखा जाता है तो इसे आड़ी चाल या इसी को रेकिंग बॉन्ड के नाम से जाना जाता है। सर आपने यही कहा कि जब हम दीवार को तिरछा जोड़ देते हैं तो वो रेकिंग बॉन्ड हो जाता है, सिंपल सी चीज है, ठीक है। अब देखिए सामान्य स्थिति में ईंट को दीवार की फलकों के समांतर या लंबवत रखा जाता है, परंतु आड़ी चाल में ईंट आधी ईंटें आड़ी या तिरछी रखी जाती है। आड़ी चाल का कोण 45 डिग्री होता है, मतलब कितने पे टेपर्ड रखना है बेटा, 45 डिग्री पे। सर आप ये कह रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो हमारा आड़ी है ना, ये ये कितना डिग्री पे रखा जाएगा बेटा, ये 45 डिग्री पे। आप तो ये कह रहे हैं सर, आप तो ये कह रहे हैं कि अगर रेकिंग बॉन्ड में हम जो टेपर्ड कर रहे हैं, जो इंक्लाइंड हो रही है बेटा, वो कितने डिग्री पे रहेगी, 45 डिग्री पे। अगर हम ईंट की जोड़ाई को 45 डिग्री पर कर रहे हैं तो ये तिरछा हो जाएगा, और इस तरीके का जो हमारी ब्रिक मेसनरी होगी, जो जोड़ाई होगी, इसको हम क्या कहेंगे, रेकिंग बॉन्ड के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। एक बार थम्स अप करके बताएंगे बेटा कि आपको समझ में आया अभी तक जितना आपने पढ़ा। एक बार सभी लोग बताएंगे कि क्या आपको खतरनाक तरीके से सारी की सारी चीजें यहाँ पे समझ में आ चुकी है और आपको कोई डाउट तो नहीं है कहीं पे भी। आप लोग एक बार कमेंट करेंगे फटाफट, सभी लोग करेंगे बेटा, जितने लोग वॉच कर रहे हैं सभी लोग कमेंट करेंगे खतरनाक तरीके से।
चलिए अब देखिए, अब आगे बात करें यहां पे, ठीक है, आगे देखते हैं गार्डन वॉल बॉन्ड। अगला जो हमारा होगा बेटा वो गार्डन वॉल बॉन्ड, ये क्या होता है? देखिए गार्डन वॉल बॉन्ड जो होता है बेटा, ये क्या होता है, जो बाग बगीचे की चौहद्दी दीवारों या भवनों के परिसर दीवारों के लिए अधिक किया जाता है। ध्यान देंगे बेटा, यानी जो आपकी गार्डन है, गार्डन को हम क्या करते हैं, ब्रिक के द्वारा यानी ईंट के द्वारा बाउंड्री बना देते हैं कि नहीं बना देते हैं, गार्डनिंग को हम सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है ना, अलग कर लेते हैं उसको। या फिर आपकी जो घर का परिसर है, घर के चारों तरफ बाउंड्री लगा देते हैं, तो वहां पे इस तरीके के जो दीवारों में प्रयोग ज्यादा किया जाता है गार्डन वॉल बॉन्ड को। यह देखने में बेटा बहुत सुंदर लगती है, अतः ऐसी दीवारों पर प्लास्टर नहीं किया जाता है। इस चाल में चिनाई की सामर्थ्य कुछ कम होती है, देखने में बढ़िया लगता है लेकिन ये क्या है, सामर्थ्य थोड़ी कम होती है। उद्यान दीवार की मोटाई एक ईंट से कम नहीं रखी जाती है। आप लोगों ने बेसिकली देखा भी होगा कि घर की जो बाउंड्री होती है वो एक ईंट से कम नहीं रखी जाती है, अदरवाइज वो क्या होगा, कमजोर हो जाएगा, ठीक है। रेकिंग बॉन्ड मोस्टली कहाँ पे अपनाए जाते हैं बेटा, रेकिंग बॉन्ड वहां पे अपनाए जाते हैं। हमने बताया आपको कि यहाँ पे एक एक चीज के बारे में मैंने आपको बता दिया, उसके बाद आप कह रहे हैं कि सर रेकिंग बॉन्ड का यूज कहाँ पे किया जाता है। तिरछी जो दीवार है बेटा, तिरछी दीवार ये रही, ये रही बेटा। ये जो आपने देखा कि तिरछी जो दीवार है इसको हम क्या कहते हैं, रैकिंग बोलते हैं। अब ये कहाँ पे यूज होती है, ये यूज कहाँ पे होती है बेटा, जहां पे जैसे मान लीजिए हिली एरिया है वहां पे देखने को मिलता है, या ऑर्नामेंटल के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा देखने को मिलता है, यानी सजावटी के लिए। बहुत अमीर लोग क्या होते हैं, थोड़ा सा सजावटी वगैरह रखते हैं, उनके जो स्लैब होते हैं वो जो चपटे स्लैब नहीं होते उनके, उनके क्या होते हैं, जो आपने देखा होगा कुछ इस तरीके से बनाए जाते हैं, तो वहां पे हमें देखने को मिलता है बेसिकली 90% 95% बेटा इस रैकिंग बॉन्ड जो है इसका प्रयोग नहीं किया जाता है, 5% लोग ही इसको यूज करते हैं। और इसका जो यूज किया जाता है मिलिट्री वगैरह में आप कर सकते हैं, दूसरा हिली रीजन्स में कर सकते हैं, ठीक है, जहां पे स्नो वगैरह ज्यादा होती है, तो जहां अगर स्पेशल वर्क के लिए हम बेटा यहाँ पे कह सकते हैं कि इसको करते हैं, ठीक है।
कोई बात नहीं, लेट हो गया, कल से आप टाइम पे आइए। टाइम पे आएंगे तो आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा बेटा, मैं बता रहा हूं आप लोगों को, जाग जाओ वरना वक्त जगा देगा बेटा। आप लोग अनमेच्योर हैं अभी, आप लोगों को कुछ नहीं पता। मैं बच्चों के बीच में जाता हूं जब तो देखता हूं कि बच्चों को मैं क्या ही बताऊं, आप लोगों को कुछ नहीं आता। फेस टू फेस में मिलके बच्चों के भविष्य बता देता हूं बेटा, इतना एक्सपीरियंस है। एसएससी जेई के कई बैच मैंने पढ़ा के निकाल दिए बेटा ऑफलाइन में, लेकिन आप लोगों को साथ पता नहीं है, आप लोग खिलवाड़ समझ रहे हैं ना। जो बच्चा सीरियस होगा ना अपने भविष्य को लेके और गवर्नमेंट इंजीनियर अगर बनना चाहता है, वो बच्चा डेली क्लास में आता है। मैंने देखा हुआ है, जिस बच्चे के ऊपर उसका खुद का नियंत्रण नहीं है बेटा, फिर आप कहाँ जाएंगे? डिसिप्लिन है नहीं। शाम को पांच बजे हर हाल में सब काम छोड़ के लाइव क्लास को अटेंड करना है, और लाइव में आने का फायदा ये होता है कि आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं, ठीक है। बेस्ट मोटिवेशन बेटा अभी बताता हूं, सब बताऊंगा, एक एक चीज के बारे में बताऊंगा, आप लोग भागने लगते हैं, ठीक है ना। प्लास्टर के बारे में बेटा, आप स्टिको प्लास्टर के अलावा मैं बहुत सारे प्लास्टर्स के बारे में, बहुत सारे टर्म्स हैं जिसको बारे में बताऊंगा मैं। वन बाय वन हम सीक्वेंस से चलेंगे, सीक्वेंस से नहीं चलेंगे ना बेटा तो दिक्कत होती क्या है, एक के एक बच्चे के चक्कर में बहुत सारे बच्चों को बोरिंग लगने लगता है, ठीक है। आप लोग समझ नहीं पाते हैं, ठीक है ना। मैं एक एक चीज के बारे में बेटा आपको एक भी डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। अगर डाउट रहेगा ना, मैं तो स्पेशली डाउट सेशन ले लूंगा आपसे, पूछूंगा कि बताओ जितना भी डाउट है सारा बोलता दो, अगर डाउट उसके बावजूद रहता है तो। लेकिन आप लोग कॉपरेट करिए थोड़ा सा, आप लोग मेरा साथ देंगे तभी बेटा हम आगे बढ़ पाएंगे, अदरवाइज आगे नहीं बढ़ पाएंगे। चलिए, तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे गार्डन वॉल बॉन्ड की। तो इस चाल का प्रयोग बेटा बाग बगीचों की चौहद्दी दीवारों या भवनों के परिसर दीवारों के लिए अधिक प्रयोग किया जाता है, क्योंकि यह चाल देखने में सुंदर लगती है, परंतु ये क्या होती है, अन्य दीवारों की तुलना में ये बेटा आ, कमजोर होती है और इस पे प्लास्टर नहीं किया जाता है। और इसका जो क्या होता है बेटा, कम से कम एक मोटाई हम रखते ही हैं, एक ही ईंट की जो मोटाई होती है उतना हम कंसीडर करके चलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Thank you Sachin. अगर हम बात करें यहाँ पे ब्रिक Masonry की, अब किसकी बात हो रही है, ब्रिक Masonry की, ठीक है। दो Masonry के बारे में हमें पढ़ना है, इसलिए मैं बार बार कहता हूं बेटा कि अगर आपको अपना लक्ष्य नहीं पता है तो फिर बेकार है, फिर क्यों मेहनत करना। लक्ष्य ही नहीं पता है कि कहाँ जाना है, क्यों पढ़ना है, क्यों क्या करना है जीवन में।
समय बहुत मूल्यवान चीज होती है बेटा, आप समय को गंवाएंगे, समय को बर्बाद करेंगे, वेस्ट करेंगे, तो एक ऐसा टाइम आएगा कि समय आपको फिर पलट जाएगा, फिर भारी हो जाएगा, फिर, फिर आपको उड़ा देगा समय। चलिए अब हम यहाँ पे बात करेंगे दो टाइप्स के Masonry के बारे में बेटा, ब्रिक Masonry और स्टोन Masonry के बारे में बात करेंगे यहाँ पे हम, Masonry की यानी जुड़ाई की। पहले हम किसकी बात करेंगे यहाँ पे, हम पहले बात करेंगे ब्रिक Masonry की, फिर इसके बाद हम बात करेंगे किसकी, स्टोन Masonry की बात करेंगे। दो टाइप्स के Masonry के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है बेटा। आज का टाइम ओवर हो गया है बेटा, क्योंकि अगली क्लास होती है छह बजे से छह दस हो चुके हैं, तो नेक्स्ट क्लास में फिर हम फर्दर प्रोसीड करेंगे। आप लोग कोशिश करिए कि आपके जितने भी दोस्त हैं उनको भी थोड़ा सा बोलिए कि पढ़ लो बेटा, नहीं जिंदगी में कुछ रखा नहीं है पढ़ाई के अलावा। वही जिस स्थिति में हो, जिस पोजीशन में हो, जैसे हो वैसी अगर लाइफ जीना है तब तो ठीक है, अगर बेहतर सुधार करना है तो पढ़ाई लिखाई करिए आप लोग। कोई बात नहीं बेटा, अगर सिलेबस अलग है तो भी हम कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। मैं हमेशा टॉलरेंस लेके चलता हूँ बेटा। But I am, uh, students of CBSE board, uh, why I am not unable to understand proper Hindi? Okay beta, I will try to do hmm, teach in English next time. Okay okay, thank you sir, आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला। Thank you Andu. How I solve my issue? What's your issue Sachin Kumar? Okay बेटा, क्लास को एंड करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में नए एनर्जी के साथ, खतरनाक एनर्जी के साथ। और आप लोग ऐसे ही अगर कोऑपरेट करते रहें तो डेफिनेटली हम बहुत कुछ सीख पाएंगे और हम अपने जीवन को और भी उ-, दी-, जो उत्साह है जीवन में उसमें हम दिया को जला पाएंगे, दीपक को जला पाएंगे। तो thank you, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए और इस क्लास को, इस सेशंस को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए और मेरा भी मोटिवेशंस को हाई करने के लिए आप सभी का फिर से धन्यवाद। Thank you very much. Will meet you tomorrow at 5 PM.